Maharashtra की उद्धव सरकार में मचे बवाल से एनसीपी, कांग्रेस, शिवसेना तीनों पार्टियों के नेताओं ने एक दूसरे पर आरोप थोपने शुरू कर दिए हैं। मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के बीच में हुई मुलाकात हो या फिर NCP supremo Sharad Pawar की गुजरात पहुंचकर अमित शाह से रात के अंधेरे में की गई बैठक हो, इन गुप्त मीटिंगों पर अभी तक बवाल कम भी नहीं हुआ था कि शिवसेना के एक और नेता प्रदीप शर्मा की गिरफ्तारी से हड़कंप मच गया है। सचिन वाजे और परमबीर सिंह के साथ मिलकर इंटीलिया केस, वसूली कांड आदि को अंजाम देने वाले प्रदीप शर्मा को एनआईए की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है और 27 जून तक शिवसेना के नेता प्रदीप शर्मा एनआईए की हिरासत में रहेंगे। सचिन वाजे और उसके गुर्गों ने साफ कह दिया है कि हमें ऊपर से बड़े आकाओं का आदेश था, जिसके चलते उन्होंने वसूली कांड को अंजाम दिया, इंटीलिया केस को अंजाम दिया, मनसुख हिरेन की हत्या को अंजाम दिया। ये सारे के सारे काम कहीं ना कहीं उनके आकाओं के आदेश पर किए गए। वो बड़ी मछलियां और इनके आका कौन है, इनका खुलासा अब प्रदीप शर्मा एनआईए के सामने करेगा। ऐसे में महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री और एनसीपी नेता अनिल देशमुख को लेकर के 100 करोड़ रुपए मंथली वसूली करवाने के खुलासे हो चुके हैं। NCP supremo Sharad Pawar द्वारा सचिन वाजे से 2 करोड़ रुपए वसूल करने के मामले को लेकर के खुलासे हो चुके हैं और अब इस पूरे ड्रामे पर शिवसेना के बड़े नेताओं की पोल खुलने का डर Uddhav Thackeray को सताने लगा है, क्योंकि प्रदीप शर्मा की गिरफ्तारी के बाद वो भी कई बड़े राज खोलेगा और महाराष्ट्र की उद्धव सरकार में कई बड़ी मछलियों पर कानून का शिकंजा कसा जाएगा। शायद इसी डर के कारण अब Uddhav Thackeray बीजेपी की शरण में जाने का ढोंग रच रहे हैं। 7 जून को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और Uddhav Thackeray की मुलाकात के बाद शिवसेना के नेताओं ने बार बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी को सर्वश्रेष्ठ बताने का राग अलापा है, लेकिन इस तरह के ढोंग रचकर शिवसेना के नेता कानून के शिकंजे से बच नहीं सकते हैं। खैर, बीजेपी शिवसेना के बीच गठबंधन की चर्चाओं के दौरान ही Sanjay Raut ने शिव सैनिकों को सर्टिफाइड गुंडा बता दिया है। दरअसल शिवसेना भवन का घेराव करने के बाद दादर में शिवसेना और भाजपा कार्यकर्ताओं के बीच में हुई झड़प पर शिवसेना सांसद Sanjay Raut ने कहा है कि शिव सैनिक सर्टिफाइड गुंडे होते हैं और हमें किसी से भी सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा, जहां मराठा के स्वाभिमान की बात आती है वहां पर हम सर्टिफाइड गुंडे हैं। उन्होंने दावा किया कि शिव सैनिक ये गुंडागिरी मराठी लोगों के लिए ही करते हैं। राउत ने इस दौरान भाजपा युवा मोर्चा को चेताने का भी काम किया। उन्होंने कहा कि 16 जून को शिवसेना भवन के सामने शिव सैनिकों ने जो किया है वो ऐसा तब भी करते जब वो सत्ता में नहीं रहते। उन्होंने स्पष्ट किया कि किसी को भी शिवसेना भवन के सामने प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। शिवसेना मुखपत्र सामना के उखाड़ दिया वाले एडिटर ने आगे कहा मुंबई आज महाराष्ट्र का हिस्सा सिर्फ इसलिए है क्योंकि शिवसेना ने संयुक्त महाराष्ट्र मूवमेंट के दौरान केंद्र के विरुद्ध गुंडागिरी की थी। आगे राउत ने कहा कि जो भी शिवसेना भवन पर हमला करने आया, शिव सैनिकों ने उसे प्रसाद देकर भेजा है। शिव सैनिकों को मजबूर किया गया तो वो अगली बार शिव भोजन थाली देंगे। बता दें कि ये सब कुछ राउत के ही एक बयान से शुरू हुआ था, जिसमें उन्होंने अयोध्या में निर्माणाधीन राम मंदिर के लिए जमीन घोटाले का आरोप लगाते हुए आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से स्पष्टीकरण देने को कहा था। इसके बाद भाजपा कार्यकर्ताओं ने शिवसेना भवन के सामने विरोध प्रदर्शन किया। संजय राउत ने कहा कि शिवसेना भवन सिर्फ पार्टी का ही नहीं बल्कि महाराष्ट्र और मुंबई का भी गर्व है। उन्होंने पूछा कि कोई हमला करने आएगा तो क्या शिवसैनिक चुपचाप बैठे रहेंगे। उन्होंने कहा कि सामना में लिखा गया है कि अगर कोई झूठे आरोप लगा करके राम मंदिर को बदनाम कर रहा है तो उस पर कार्रवाई की जाए। साथ ही पूछा है कि इसमें गलत क्या है। टाइम्स ऑफ इंडिया के सूत्रों के अनुसार महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray ने पार्टी के एक प्रतिनिधिमंडल से कहा है कि किसी को कानून व्यवस्था बिगाड़ने वाली हरकत नहीं करनी चाहिए। वहीं आगामी विधानसभा चुनाव पर संजय राउत ने कहा कि अगर शिवसेना और एनसीपी साथ लड़ती है और कांग्रेस भाजपा अकेले अकेले चुनावी मैदान में उतरती है तो चमत्कार हो सकता है। लेकिन पंढरपुर में जिस तरह से उपचुनाव हुए उसमें देखा गया कि तीनों पार्टियां एक साथ होने के बावजूद भी भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड जीत दर्ज की थी। सामना में ही मध्य अवधि चुनाव की अटकलें लगाई गई थी। उखाड़ दिया वाले पत्रकार संजय राउत ही सामना में लिखते हैं कि महाराष्ट्र में मध्य अवधि विधानसभा चुनाव हो सकते हैं, जिसका मतलब साफ था कि कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले के बयान में कुछ ना कुछ दम जरूर है, जिसकी वजह से संजय राउत ने उद्धव सरकार के पांच साल पूरे होने से पहले ही विधानसभा चुनाव होने की बात कह डाली। वैसे तो संजय राउत की बातों पर कोई भरोसा नहीं करता, क्योंकि झूठ की फैक्ट्री के मालिक हैं, जो मन में आता है बोल देते हैं। लेकिन राजनीतिक गलियारों में मिड रोल इलेक्शन को लेकर के काफी ज्यादा बवाल मचा हुआ है। तरह तरह के कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या अब कांग्रेस शिवसेना और एनसीपी का साथ छोड़ने जा रही है, जिसके बाद उद्धव सरकार 145 का जादुई आंकड़ा खो देगी और उद्धव सरकार को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। क्या बीजेपी शिवसेना के साथ सरकार बनाने के लिए सहमत नहीं है, जिसकी वजह से Uddhav Thackeray के पास अपने पद से इस्तीफा देने के अलावा दूसरा कोई उपाय नहीं है? उद्धव सरकार गिरने के अलावा दूसरा कोई चारा नहीं है। ऐसे कई सवाल महाराष्ट्र की राजनीति में उठ खड़े हुए हैं, जो कोरोना काल खत्म होने के बाद कई तरह के बदलाव की ओर साफ-साफ संकेत है। शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray को उनके नेताओं पर वसूली कांड, एंटीलिया केस, भ्रष्टाचार आदि के कारण होने वाली कार्रवाइयों से डर लगने लगा है, जिसके चलते शिवसेना घर वापसी करना चाहती है। लेकिन बीजेपी नेता और महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस शिवसेना के साथ सरकार बनाने की बजाय दोबारा विधानसभा चुनाव में जाने की बात कह रहे हैं।
इसलिए कोरोना का प्रकोप खत्म होने के बाद महाराष्ट्र की राजनीति में बड़ा बदलाव होना तय है। लेकिन शिवसेना प्रमुख Uddhav Thackeray कोई बीच का रास्ता निकालकर अपनी कुर्सी भी बचाना चाहते हैं, उनके नेताओं पर होने वाली कानूनी कार्रवाइयों से भी बचना चाहते हैं और हिंदुत्व की राजनीति में लौटने के भी अब शिवसेना कोशिश कर रही है। लेकिन शिवसेना के ये कारनामे एनसीपी प्रमुख sharad pawar और कांग्रेस को कतई रास नहीं आ रहे, जिसकी वजह से तीनों पार्टियों में आपसी बवाल काफी ज्यादा बढ़ चुका है, जो आने वाले समय में बड़ी बगावत को जन्म देगा, इसमें कोई शक नहीं है। फिलहाल शिवसेना की हालत देख करके ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय में Uddhav Thackeray घर वापसी करेंगे। यदि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से सहमति दी जाती है तो फिर महाराष्ट्र में दोबारा चुनाव होने तय हैं, क्योंकि 145 का जादुई आंकड़ा उद्धव सरकार खो देगी, जिसके बाद रीपोलिंग होनी निश्चित है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि आने वाले समय में एक बड़ा बवाल महाराष्ट्र की राजनीति में देखने को मिलेगा और ये बवाल शिवसेना से सीएम गद्दी छीनकर ही रहेगा। NCP supremo Sharad Pawar भी कहीं ना कहीं 50-50 फार्मूले को लेकर के जो एक तरह से शिवसेना पर दबाव की राजनीति कर चुके हैं। नाना पटोले भी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनने की बात कह चुके हैं, इस तरह की इच्छा जाहिर कर चुके हैं और तीनों पार्टियों के नेताओं में जो आपसी अनबन है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। sharad pawar का Uddhav Thackeray कॉल तक नहीं उठाते हैं। दोनों नेताओं के बीच में दूरियां काफी ज्यादा बड़ी हो चुकी है और कांग्रेस ने एनसीपी और शिवसेना से अलग होने का ऐलान कर दिया है कि आगे किसी भी चुनाव के अंदर एनसीपी और शिवसेना के साथ मिलकर के कांग्रेस कोई भी चुनाव नहीं लड़ेगी। यानी कि इस पूरे बवाल को ध्यान में रखें और ऊपर से शिवसेना द्वारा अचानक ही मोदी सरकार की तारीफों के पुल बांधने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की तारीफें करना और बीजेपी को भी भ्रष्टाचार मुक्त राष्ट्रहित वाली पार्टी बताना, यानी कि इन सब मुद्दों को समझें तो ये साफ नजर आ रहा है कि शिवसेना गिरगिट की तरह अपना रंग बदल चुकी है। फिलहाल शिवसेना की हालत देख करके आपको क्या लगता है कि Uddhav Thackeray पूरे पांच साल तक महाविकास आघाडी गठबंधन सरकार चला पाएंगे या बीच रास्ते में ही एनसीपी और कांग्रेस शिवसेना का साथ छोड़ देगी? इस पर आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली बड़ी अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।